दोस्तों याद है जब हम स्कूल में हुआ करते थी तो हमें गर्मियों की छुटी या समर्वेकेशन का कितना बेसबरी से इंतजार रहता था। ये वो समय होता है जब स्कूल के बच्चे पढ़ाई, लिखाई, परिक्षा, इंतिहान जैसे सारी चीजों से टेंशन फ्री होकर कहीं घूमने जाते, यादे बनाते, कोई दादी नानी के घर जाता तो कोई किसी नई जगा पर आज एक ऐसे वेकेशन की कहानी है जो हमारे वे वेकेशन का अनभव करवाता है कौन है वो शक्स और क्या है उनके वेकेशन की कहानी मुवी स्ट्राइब आज अपने पिटारे से एक अनोखे वेकेशन की कहानी पेश करती है 1999 की कीको जीरो डाइरेक्टर तकेशी किटानो IMDb 7.7 दोस्तो हमारी M.T. फैमली तीन लाग पूरे होने में बस कुछी दूर है आपके देर सारे प्यार और सपोर्ट से हम सभी यहां तक पहुँचे हैं हमसे कहाने सुनना आपको अच्छा लगता है तो प्लीज आपकी तरफ से भी थोड़े लाइक, शियर, हर्ट्स, कॉमेंट्स, पक्के से करें जो नए हैं और हमें सुनते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया ऐसा ना करें सब्सक्राइब तो करतो आपके लिए ऐसे ही कहान लाते रहेंगे यार तो फिर चलिए अभी फिलहाल ये कहाने सुनते हैं कहानी की शिरवात एक बच्चे से हुई जो खुशी से दौरता हुआ अपने घर की तरफ भाग रहा है बच्चे का नाम है मसाओ पर मसाओ इतना खुश क्यों है और वो कहां से आ रहा है ये हमें कहान जा रहे हो वो बोला मैं अपने माबाबा के साथ काओ जा रहा हूँ अपने दादा दादी से मिलने ये सारी बाते करते हुए रास्ते में उन्हें कुछ लड़के दिखे उन लड़कों को देखकर दोनों ने अपना रास्ता बदल लिया क्योंकि वो लड़के मसाओ को हमेश जल्दी छुटी हो गई? हाँ कल से मेरी गर्मियों के छुटियां शुरू हो रही है इसलिए आज जल्दी छुटी हो गई ये कहकर मसाओ वहाँ से चला गया उसके जाने के बाद वो महिला कीको जिरो से कहने लगी बेचारा मसाओ अकेले ही अपने दादी के साथ रहता है उसके पिता नहीं रहे और उसकी माँ भी शायद काम की सिलसले से बहुत दूर रहती है तब ही कीको जिरो बोल पड़ा या ये भी हो सकता है कि उसके माँ किसी और के साथ भाग गई है और उसने दूसरी शादी कर ली इसी बात पे दोनों की बहर शुरू हो गई दरसल कीको जुरू भी इसी परस्तिती से गुजरा है जहाँ छोटे में उसकी मा ने भी उसे छोड़ दिया था और तीन-तीन शादिया की थी यहां मसाओ ने घर आकर अकेली ही खाना खाया और फुटबॉल लेकर मैदान की तरफ खेलने निकल गया पर जैसे ही वो मैदान पहुँचा तो देखा आज मैदान में कोई भी नहीं खेलने आया क्योंकि सब ही बच्चे गर्मियों की छिट्टिया में बाहर जाने के तयारी में लगे है अब शाम में बसाओ अकेले घर में उदास बैठा अपनी दादी से पूछने लगा मेरे मा बाबा कहा है दादी बोली तुम तो जानते हो तुम्हारे बाबा सड़क दुरखटना में बहुत पहले ही गुजर गए थे और तुम्हारे मा दूर किसी जगा बहुत बैनत वाला काम करती है तुम्हारी लिए ताकि तुम अच्छे से पड़पाओ इसलिए तुम्हे अपने पढ़ाई पर ध्यादेना चाहिए ना कि छुट्टियों पर मसाओ ये सुनकर बहुत उदास हो गया अब अगले दिन वो अपने एक दोस्त के घर खिल ले गया पर वहाँ कोई नहीं सब छुटिया मनाने चले गया है उसके बाद एक और दोस्त के घर गया वो भी तभी तभी घर से घुमने जाने के लिए निकल रहे है मसाओ अपना भारी मन लिए घर वापिस आ गया और बैठे बैठे अपना होवग करने लगा तब ये दर्वाजे की घंटी बची और मसाओ ने देखा उसकी दादी के लिए एक पारसल आया है जिसे लेने के लिए स्टैंप लगेगा इधर मसाओ को दादी के दरासमें स्टैंप ढूंटे ढूंटे उसके मा के कुछ तस्वीरे मिली और साथ मिला उनके घर का पता मसाओ ने अपनी मा के एक तस्वीर, कुछ किताबे और उस पते को अपने बैग में डालकर अकेला ही निकल पड़ा अपनी मा से मिलने यहीं से मसाओ की जंदगी में उसके सबसे रमाचक सफर की शिरुवात होती है रास्ते में मसाओ को फिर उन बदमाश लड़कों ने रोक लिया उसके सारे पैसे छेन कर उसे परेशान करने लगे उसी वक्त वहां कीको जुरू और उसकी वाइफ आ गए और उन लड़कों से मसाओ के पैसे वापिस लेकर कीको जुरू वो पैसे मसाओ को ना देकर अपने ही जेब में डालने लगा उसकी पतनी ने गुस्ने में घुर कर उसे देखा और कहा ये मसाओ के पैसे हैं उसे वापिस करो कीको जुरो को ना चाहते हुए भी वो पैसे मसाओ को देने पड़े अब कीको जुरो की पतनी मसाओ को एक रेस्टोरांट में ले गई उसे पता चला कि मसाओ अपनी दादी से बिना कहे ही अपनी मा की तलाश में निकल पड़ा है इतनी दूर तुम अकेले कैसे जाओगे कैसे डून पाओगे अपनी मा को ये कहकर उसने कीको जुरु को बुलाया और उसे कुछ पैसे दे कर कहा मसाओ को उसकी मां से अच्छे से मिला लाने के जम्मेदारी तुम्हारी है समझे लेकिन अब उसकी दादी से क्या कहा जाए तो उसने कहा दिया कि उसका पती मसाओ को कुछ दिनों के लिए समंदर किनारे खुमाने ले गया है दादी की दोस्त होने के नाते उन्हें ज़ादा फिक्र नहीं हुई बलकि वो खुश हो जाती है यहाँ से शुरू हुई कीको जीरो और मसाओ की ना भूने वाला एक सफर सबसे पहले तो कीको जीरो मसाओ को उसकी मां से मिलवाने के बजाए कहा साइकल के रेज दिखाने ले गया वहाँ सटे पे सटा लगा कर उसकी बीवी के देश सारे पैसे वो हार गया इसके बाद उसने मसाओं से भी उसके पैसे ले लिये बताओ और कहा तुम एक से नौ तक वोई भी दो नंबर चुनो मसाओ ने चुना 6 और 3 और किसमस से यही 63 नंबर साइकल ही पहली विजिता हुई कीको जीरो की खुशी का ठिकाना नहीं रहा उस रात उन्होंने एक अच्छे से रेस्टरॉन में खाना खाया रात एक होटल में गुजारी सुबह होते ही कीको जीरो ने मसाओ से कहा क्या तुम्हें अपनी मा से मिलना है मसाओ ने हामेसर हिलाया लेकिन वो फिर से उसे साइकल के रेस दिखाने ले गया लेकिन आज मसाओ के बोले किसी नंबर ने भी कीको जीरो का साथ नहीं दिया और धीरे धीरे वो सारे पैसे हार गए मसाओ की गलत नंबर गेस करने के कारण आज वो अकेले ही रेस्टरॉंट में गया है और मसाओ को बाहर खड़ा कर दिया पर जब वो बाहर आया तो उसे मसाओ कहीं नहीं दिख रहा वो उसे ढूनने लगा तब ही उसके नजर एक अधेर उमर के शक्स पर पड़ी जो मसाओ का योन शौशन करने की कोशिश कर रहा है कीको जिरो ने उसे बहुत पीटा फिर मसाओ को वहां से लेकर एक टैक्सी में बैट गया मसाओ बहुत रोने लगा उसे ऐसा रोता देख कीको जोरो ने फैसला किया कि अब वो उसे उसकी मां से जरूर मलवा के रहेगा थोड़ी देर बाद टैक्सी डाइवर टॉलेट करने उतरा कीको जिरो ने देखा कि बहुत देर से वो टॉलेट ही किया जा रहा है और यहां टैक्सी का मीटर चालू है पैसे बढ़ रहे हैं जबकि टैक्सी तो इक ही जगा खड़ी है यह देख का कीको जुरो समझ गया और वो खुदी टैक्सी चलाने लगा पर ड्राइविंग में उसका हाथ इसकदर तंग था जुज ने कुछ दो टैक्सी चला कर ही उसका बारा बजा दिया वो रात किसी तरह उन्होंने उसी टैक्सी में गुजारी और सुबह टैक्सी वही छोड़कर आगी बढ़ गए फिर उसने मसाओ को एक जूज खरीद कर देते हुए कहा जब तुम अपनी मां से मिलोगे न तो बताना मैंने तुम्हारा कितना ख्याल रखा कितने अच्छे से तुमको खिलाया पिलाया और सारे पैसे तुम पर ही खर्च किये असल में वो चाहता है कि जब मसाओ अपनी मां से ये सब कहे तो उसके मां खुश होकर उसे जरूर कोई इनाम दे इसके बाद दोनों एक रिजूर्ट पहुँचे कीकु जिरू ने अपने लिए और मसाओ के लिए भी कुछ कपड़े खरी दे फिर दोनों आगे रिजूर्ट के स्विमिंग पूल के किनारे कुछ देर बाद मसाओ तो स्विमिंग पूल में उतरा फिर वो कीकु जिरू से उतरने को कहने लगा क्या तुम नहीं आओगे कीकु जिरू मसाओ की नजर में हीरो बनने के लिए स्विमिंग पूल में कूट तो गया पर उसे तो तैरना ही नहीं आता वो एक पता नहीं अजीब से हालत में पूल में गिरा पड़ा है फिर उसे जल्दी से सुरक्षा कर्मियों ने बाहर निकाला इसके बाद वो अपने कमरे में आकर एक टेबल पर तैरने का अप्यास करने लगा और ऐसे ही दोनों अलग-अलग अजीबो गरीब मस्तियां और पागलपंती करते रहे जब रिजॉर्ट छोड़ने का समय आया तो कीको जुरू रिजॉर्ट के मैनेजर से इस बात पर लड़ पड़ा कि उनके यहां सब कुछ इतना महगा क्यू है तुमने तो हमारे सारे पैसे ही ले लिए तो अब तुम ही को हमें अपनी गाड़ी में कुछ दूर तक लिफ्ट देना पड़ेगा मैनेजर की मुलाकात कीको जुरू जैसे इनसान से पहली बार हुई है उसने भी ठक हार कर उसकी बात मान ली कि अब और बहस की तो वो पागल हो जाएगा फिर कीकुजूरों ने मसाओ के सर पर एक टपली मारी और कहा चलो अब यहाँ से पर यह क्या यह तो मसाओ नहीं बलकि कोई और ही बच्चा है उस बच्चे के मम्मी पापा तक उसके पीछे पड़ गए फिर किसी तरह वो मसाओ को लेकर वहाँ से निकला मैरेजर उन्हें कुछ दूर लिफ्ट देकर वहाँ से चला गया वहाँ कुछ ट्रक्स खड़े हैं जिसे देखकर कीकुजूरों ने मसाओ से कहा जाओ जाकर उनसे लिफ्ट मागो पर ट्रक ड्राइवर ने लिफ्ट देने से मना कर दिया अब उसने मसाओ से कहा लिफ्ट मांगने के लिए तुम्हारा चहरा दुखी जैसा नहीं लग रहा रुको फिर उसने मसाओ के चहरे पर पता नहीं कुछ अजीब से नक्षे बनाए और फिर से उसे लिफ्ट मांगने भीजा इस पर मसाओ पास खड़ी एक गाड़ी में लिफ्ट मांगने गया गाड़ी के अंदर बैठे लड़के ने मना कर दिया पर उसकी पिरिमी का कहती है कितना मासूम बच्चा है लिफ्ट दे देते हैं न इसे और इस तरह कीको जूरो और मसाओ को उस गाड़ी में लिफ्ट मिल गई पर जाने से पहले कीको जूरो ने एक पत्थर ट्रक के शीशे पर दे मारा जिससे ट्रक का शीशा तूट गया ट्रक ड्राइवर ने उसे पकड़ कर बहुत पीटा कुछ देर मार खाने के बाद उसने भी उल्टा ट्रक ड्राइवर को पीटा अब इधर उस कपल के साथ मसाओ ने खूब बस दी की और सबने मिलकर साथ में एक अच्छा समय गुजारा पर अब उस कपल के जाने का वक्त हो गया है वो दोनों को एक बस्टॉप पर उतार कर चले गए अब दोनों बस्टॉप पर बस का अंतजार कर रहे हैं तब ही एक और आदमी आया और उनके साथ बैठ गया कुछ देर बाद वो अपना खाना वहीं पर रखकर बस्टॉप की पीछे टॉयलेट करने गया बस फिर क्या खुरा फाती दिमाग वाला कीको जीरो ने उसका खाना ही चुरा लिया जब वो आदमी वहां से चला गया तो उसने तीन पैकेट मिसे दो पैकेट मसाओ को दिये और एक खुद के लिए छुपा कर रख लिया जब मसाओ ने पूछा आप नहीं खाओगे तो कीको जीरो ने एक्तमी सहचिता से कहा तुम खा लो तुम्हें देखकर ही मेरा पेट भर जाएगा ये कहने के साथ ही बस टॉप के बगल में जाकर चुपकर जल्दी जल्दी अपना पैकेट से खाना निकाल कर वो खाने लगा लेकिन जल्द बाजी में उसके हाथ से खाना नीचे गिर गया और अब बेचारे को सच में ही भूका रहना पड़ेगा यहां इंतजार करते करते रात हो गई फिर रात से दिन भी हुई पर वहां कोई बस ही नहीं आ रही मसाओ ने भी गाड़ी से लिफ्ट लेनी की बहुत कोशिश की लेकिन वहां एक भी गाड़ी नहीं रुकी ना ऐसा करने से तो नहीं चलेगा तभी कीको जूरो ने एक अंधे का भेज बनाया और रास्ते की बीचो बीच अंधे की आक्टिंग करने लगा पर इससे भी कोई फाइदा नहीं हुआ बलकि एक गाड़ी तो उसे धग्का मार कर ही भाग गया इसी तरह एक और रात हो गई देर रात मसाओ अपनी मा की तस्वीर देख रहा है मसाओ से बात के दौरान की कुजूरो को पता चला कि उसने कभी अपनी मा को नहीं देखा है ये जानकर की कुजूरो को बहुत बुरा लगा क्यूकि उसे भी कभी उसकी मा का प्यार नहीं मिला था अगले दिन वो बस का इंतजार छोड पैदल चलना शुरू कर देते हैं कुछ दूर चलने के बाद उन्होंने एक नया पैतर आजमाया रास्ते में कील रखकर ताकि गाड़ी का टायर पंचर हो और चेंज करने में उनकी मदद के बहाने उन्हें कुछ दूर तक लिफ्ट मिल जाए बगर जैसा उन्होंने सोचा था वैसा कुछ ना होकर एक गाड़ी सीथा पुल से नीचे जा गिरी दोनों वहाँ से भाग खड़े हुए कुछ दूर भागने के बाद कीको जोरू फिर से एक और गाड़ी का हवा निकालने लगा और उस गाड़ी का मालिक वही खड़ा उन्हें ये सब करते हुए देख भी रहा है लेकिन उसने उन्हें कुछ कहें बिना ही लिफ्ट दे दी वो बोला तुम जहां बोलोगी तुम्हें वही लेकर जा सकता हूँ क्योंकि मैं एक लेखाग हूँ और मैं जगा जगा घूम कर वहाँ की सारी बाते लिखता हूँ बात करते करते आखिर कार मसाव अपने मा के घर पहुँच गया वो अपनी मा से पहली बार मिलेगा उसे पहली बार देखेगा पहली बार बात करेगा ये सब सोच सोच कर मसाव मन ही मन बहुत खुश और उस जगता से भर गया पर ये खुशी जादा दिर बरकरार नहीं रही जब उसे पता चला कि उसकी माँ यहां काम नहीं कर रही बलकि उसने तो अपने एक अलग संसार बसा लिया है उसने दूसरी शादी कर ली है जिससे उसकी एक बेटी भी है उसने मसाओ को भुला दिया है और अपनी नई दुनिया में बहुत खुश है ये सब देखकर छोटा मसाओ अपनी आखों में आसू को समेटे वहां से चला गया कीको जीरू मसाओ को दिलासा देने लगा हो सकता है ये तुम्हारी मा नहीं हो, कोई और हो पर मसाओ अब समझ चुका था आखिर क्यों उसकी माँ से मिलने नहीं आई कि उसे माँ का प्यार नहीं मिला क्योंकि वो तो अपनी अलग दुन्या में खुश थी इसके बाद कीको जीरू मसाओ को समंदर किनारे बिठा कर वापिस मसाओ की माँ से बात करने उसकी घर आया लेकिन वो उसकी माँ से बात नहीं कर पाया फिर पास खड़ी बाइक में उसे एक घंटी दिखाए दी जब उसने बाइक वालों से उस घंटी के बारे में पूछा तो उन्होंने बताये कि ये फरिश्टों का है जो शान्ती और खुशी का प्रतीक है उसने उनसे वो घंटी माँगी लेकिन उन्होंने देने से मना कर दिया किको जुरू बोला अगर ये तुमने मुझे नहीं भी दिया किसे ना किसी तरह से मैं इसे ले ही नूँगा डर के मारे उन्होंने वो घंटी उसे दे दी वो ऐसे किसी जमेले में नहीं पढ़ना चाते कीको जुरो ने वो मसाव को देते हुए कहा ये तुम्हारी माने तुम्हारे लिए दिया है जब भी तुम्हारा मन उदास हो तो इसे बजाने को कहा है इसे बजाने से आसमान से फरिष्टे नीचे आएंगे और तुम्हारी सारे मनोकामनाई पूरी होगी नादान मसाव उसी वक्त उसे बजाने लगा लेकिन ये फरिष्टे एंजल्स ये सब कहानिया लोगों को भुलाने के लिए गड़ी जाती है सच्चाई इससे बहुत अलग है मसाव हताश होकर और रोनी लगा कीको जुरो ने समंदर किनारे मसाव के साथ कुछ वक्त पिताए और फिर शाम को वो दोनों मेले में आ गए वहाँ दोनों ने कुछ खेलों में हिस्सा लिया लेकिन जीतने के चक्कर में कीको जुरो बहुत चिटिंग करने लगा जिसे देख दुकानदार ने अपने दोस्तों को बिला कर उसकी जम कर पिटाई की मार खाकर वो मसाव के पास आया मसाव ने देखा उसके सर से खून निकल रहा है उसके पूछने पर वो बोला मैं सीडियों से गिर पड़ा था उसी रात एक दुकान खुलवा कर मसाव कुछ दवाईया ले आया और उसकी मरहम पटी करने लगा कीको जिरो ये देख थोड़ा भावुक हो गया क्योंकि आज तक उसकी इतनी फिक्र किसी ने कभी नहीं की थी उसने पहली बार मसाव को शुक्रिय अदा किया और उसके साथ जो भी गलत किया उसके लिए उससे माफी मागी ऐसा लग रहा है कीको जिरो भी दीरे दीरे बदल रहा है अगले दिन दोनों सफर पर निकल पड़े धूप से बशने के लिए वो सर पर एक बड़ा सा पता लगाकर पैदल चलने लगे चलते चलते दोनों एक भुटे के खेत में पहुँचे कीको जिरो भुटा चुराने खेत में गुशा और उसे वहाँ वही लेखक मिल गया जिसने दोनों को लिफ्ट दी थी दोनों ने मिलकर धेल सारे भुटे चुराए और उसे सड़क के किनारे ही बेचने लगे कीको जिरो से मसाओ की कहाने सुनकर उस लेखक को बहुत बुरा लगा उसने कहा इतने छोटे से बच्चे के दिल में कितने तकलीफ कुजरी होगी हमें इसे फिलहाल अकीला नहीं छोड़ना चाहिए कुछ दिन उसके साथ घूमना चाहिए कैंपिंग करनी चाहिए और फिर तीनों कैंपिंग करने निकल पड़े नदी किनारे तंबू लगाया और मसाओ मशली पकरने वाली रोट से मशली पकरने की कोशीच करने लगा तभी वहाँ वही बाइकर्स बीआ पहुचे जिसे कीको जूरो ने घंटी मांगी थी कीको जूरो ने उन्हें सारी कहाने बताई और उस घंटी के बारे में मसाओ को बताने से मना कर दिया अब उनमें से एक ने कहा अरे यहां तो कोई मशली ही नहीं है मसाव बेकार ही से लेकर बैठा है बस इतना बोलना था उनका कि कीको जुरू ने एक बाइकर को मशली बना कर तलाप में डाल दिया और एक बंदे को तो ओक्टूपस जैसा सजा दिया सब मिलकर मसाव के साथ खेलने लगे, हसने लगे कुछ तेर बाद कीको जुरू ने बाइकर से पूछा यहां से दाई तोचू कितना दूर है जादा दूर नहीं है बाइकर ने कहा कीको जुरू मसाव को लेका के पास छोड़कर दाई तोचू के लिए निकल गया दरसल वहां एक वृद आश्रम है जहां उसकी मा रहती है वही मा जिसने उसे अकेला छोड़कर दूसरी शादी कर ली थी अपनी मा को ऐसी हालत में देख वो बहुत भावुक हो गया अकेला-केला से रहने लगा तब एक बाइकर ने आकर उससे कहा जब तक मसाओ साथ में है तब तक तो तुम उदास मत रहो अब यहां कभी वो लोग जंगली बनते तो कभी एलियन बनकर मसाओ को अलग-अलग तरीके से हसाने लगे मानो उनकी दुनिया मसाओ के आसपास खूम रही हो देर रात तक लेखक ने मसाओ को बहुत से कहानिया सुनाई उसे अकेले पन की कमी महसूस नहीं होने दी अगली सुभा बाइकर पास के खेट से तर्बूस चुडा ले आया तर्बूस खाते वक्त कीको जूरू जैसा इंसान वहां आकर उन्हें ग्यान की बाते समझाने लगा कि किसान कितनी महनत करके अना चुकाते हैं और तुम जैसे बदमाश लोग उनकी फल चुरा लेते हो छी छी कितनी शरम की बात है हाला कि एक दिन पहले ही वो खुद भुट्टा चुरा रहा था और इतना सब ग्यान देने के बाद वो खुद भी तर्बूस खाने लगा इसके बाद सारा दिन वो मसाओ के साथ बच्चों वाले खेल खेलने लगे उसे हसाने लगे जिससे वो बस खुश रहे मसाओ आज अपनी ज़ंदगी में पहले बार ऐसी खुशी का अनभव कर रहा है इस खुशी के सामने वो अपनी मा के गम को भुला बैठा इन नए दोस्तों के साथ मसाओ ने कीमती कुछ पलो को खुल कर जिया पर अब सबके विदाई की घड़ी आ गई है सबसे पहले बाइकर्स ने उसे विदाई ली कीको जूरो और लेखक ने मिलकर मसाओ के साथ और भी समय गुजारा और आखिरकार वो अपने शहर वापिस आ गए अब लेखक ने उन्हें बस्टाप छोड़कर उनसे अलविदा लिया अब वो घड़ी है जब मसाओ और कीको जूरो को भी एक दूसरे से अलविदा कहना होगा कीको जूरो बोला हमें ऐसी और भी छुटिया साथ मनाने चाहिए हम एक बर फिर से ऐसा समय एक साथ जरूर गुजारेंगे और मुझे उम्मीद है तुम अपनी दादी का खुब ख्याल रखोगे ये कहकर जब कीको जूरो जाने लगा तो मसाओ ने पीछे से कहा मिस्टर आपका नाम क्या है ये तो आपने बताया ही नहीं कीको जूरो उसके जंदगी में एक बेनाम शक्स बन कर आया लेकिन आज उसने उसके दिल में वो जगा बना ली है जिसे किसी नाम की जरूरत नहीं आखिर में मसाओ ने कीको जूरो का नाम जाना आज वो बहुत खुश है उसने अपने जंदगी का सबसे अच्छा सबसे सुन्दर छुटिया बिटाई उसने पहली बार अपनी मा को देखा उन्हें भुला पाया जिसमें उसके नई दोस्तों ने उसकी मदद की संदिकी के असल माइने को समझा नई दोस्त भी बनाए और उनके साथ ऐसे यादे बनाए जो से मरते दम तक याद रहेंगी साथ ही खुशी देंगी और यही सब सोचकर मसाओ बहुत खुशी से दोड़ता हुआ अपने घर जा रहा है जिस मसाओ को हम पहले जीन में देख रहे थे यहां बदलाओ सिर्फ मसाओ में ही नहीं कीको जुरू में भी आया है उसने मसाओ के अंदर खुद को देखा इस सफर ने उसे भी बहुत कुछ दिखाया है उसे एक अच्छा इंसान पना सिखाया जिम्मेदारी क्या होती है इसका एहसास दिलाया इस सफर और इस गर्मी की छुट्टियों ने कीको जुरू और मसाओ दोनों को पूरी तरह से बदर कर रख दिया और इसी के साथ एक खुबसूरत कहानी मैं यहीं समाप्त करती हो आशा करती हो आप सब की भी छुट्टियां ऐसी ही बीते धन्यवाद